स्वागत है आपका छॉलीवुड में। मैं सोनी और आज हमारे साथ मौजूद हैं जयेश जी, जिन्होंने काफ़ी सारी छत्तीसगढ़ी पिक्चरों में अपना योगदान दिया है और काफ़ी सारी म्यूज़िक एल्बम्स में भी काम किया है। आज हम उनकी जुबानी सुनेंगे उनके बारे में। जयेश जी, स्वागत है आपका छॉलीट्यूब में।
नमस्कार, जय जोहार।
तो सर, आपके एक्टिंग को लोग काफ़ी पसंद करते हैं और आपकी एक्टिंग को लोग देखना चाहते हैं, तो आपको इस एक्टिंग का जो तजुर्बा है या फिर एक्टिंग को आपने रोल मॉडल के रोल मॉडल भी होंगे आपके, कोई बहुत सारे रोल मॉडल्स होंगे, तो आपने एक्टिंग को ही अपना करियर क्यों चुना?
जी अ, बताना चाहूँगा जैसे अ, सबको अपनी लाइफ का एक मोटो क्लियर रहता है छोटेपन से ही कि उसको क्या करना है लाइफ में आगे। तो बहुत स्कूल टाइम के एज से ही मुझे वेरी क्लियर था कि मैं या तो आर्मी में जाऊँगा या तो अ, फ़िल्म लाइन में जाऊँगा, क्योंकि मुझे बचपन से ही डांस एंड एक्टिंग का एक्टिविटीज़ में ये सब में इंटरेस्ट था। स्कूल में पार्टिसिपेट करता था and age by age I was very clear कि मुझे फ़िल्मों में ही जाना है। हालांकि मैं सोचा था आर्मी में जाऊँगा, लेकिन अ, लेकिन रुझान इधर ज़्यादा था। एंड फाइनली जब मैं ग्रेजुएशन कर रहा था तो मैं अपने फादर को बताया कि मैं फ़िल्म industry में काम करना चाहता हूँ, फ़िल्मों में काम करना चाहता हूँ। तो ऑफ कोर्स उस टाइम में हमारे पेरेंट्स इतने अ, नहीं थे कि क्या बोलते हैं, जैसे एक आम ज़िंदगी होती है सबकी टेन टू फाइव वाली लाइफ, बैंक में जॉब, ये जॉब, सरकारी जॉब जो भी होती है, प्राइवेट जॉब, उसमें देख रहे थे। तो बोले कि अचानक ये क्यों? तो मैं बोला बस मेरा करियर इसमें मेरे को दिख रहा है और मैं इसमें स्टडी करना चाहता हूँ। तो फाइनली बोले कहाँ पढ़ना चाहते हो? तो आई वेंट टू हैदराबाद और वहाँ जाके मैं हैदराबाद में एक Madhu film and TV institute है, एम एफ टी आई कहा जाता है उसे, वहाँ पे मैंने फिल्म की TECHNOLODY पे पढ़ाई करी, एक्टिंग का वहाँ पे मैंने कोर्स किया। And then I started my career from there as a junior artist. और Chhattisgarh industry में भी जब मैं आ, काम करने की बात बोलेंगे तो Chhattisgarh industry में भी एज एन बैकग्राउंड डांसर मैंने यहाँ पे कई स्टेज शोज़ किए हैं, जब अवार्ड फंक्शंस होते थे या कुछ होता था तब। तो कह सकते हैं कि करियर अगर आप प्रॉपर बोलेंगे तो मैं इंस्टीट्यूट से कहूँगा, क्योंकि वो मेरा स्कूल था जहाँ से मैंने बेसिक पढ़ाई सीखी और and I started my career from there.
कुछ समय पहले आपकी कोई एक छत्तीसगढ़ी पिक्चर आई थी, अ, प्रेम युद्ध, अ, उसको लोगों ने काफ़ी पसंद किया था और उसके जो गाने थे वो भी काफ़ी हिट्स हुए थे, काफ़ी हिट हुए थे गाने। तो आपकी कोई अपकमिंग फुल फिल्म है जिस Chhattisgarh की जिसमें लोग आपको जल्द ही देख पाएंगे?
जी ऑफ कोर्स, जैसे कि अभी रिसेंटली मेरी फिल्म प्रेम युद्ध आई थी तो उससे मुझे काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला पब्लिक का, और मैं उम्मीद करता हूँ जो मेरी नेक्स्ट अभी फिल्म है उस वो भी बहुत अच्छा पब्लिक को एक नया कंटेंट ला के परोसेगी। जैसे एक लीक से हट के जो फिल्में यहाँ बन, बनने की कोशिश कर रही है उसमें एक हमारी फिल्म भी रहेगी। मेकिंग जो है हैदराबाद की टीम की रहेगी, हैदराबाद के मेकर हैं, प्रोड्यूसर हैं, आर्टिस्ट यहाँ से है। सो होप पब्लिक को वो चीज़ पसंद आएगी जो मैं ला के देने वाले हैं बहुत जल्द।
सर, तो Chhattisgarh में आप कितने समय से काम कर रहे हैं?
Chhattisgarh में अगर आप कहेंगे तो देखिए, मैं एक्चुअली Chhattisgarh में बॉर्न एंड बॉट अप हूँ। मेरे जन्म यहीं हुआ है, मेरी पढ़ाई लिखाई यहीं हुई है और क्रेजी चैप्स करके एक यहाँ पे इवेंट कंपनी थी, तो उसमें मैं एज एन कोरियोग्राफर काम करता था। और बताया जैसे कि यहाँ पे छत्तीसगढ़ी फ़िल्मों के जो एल्बम्स बनते थे, अवार्ड शोज़ होते थे, उसमें बैकग्राउंड डांसर काम करता था। तो कह सकते हैं कि मैं Chhattisgarh फिल्म industry बहुत पहले से जुड़ा हुआ हूँ, काफ़ी समय से, अराउंड 2004 के आसपास से मैं जुड़ा हूँ, जब मैं स्कूल टाइम में था तब से। तो तब से जुड़ा हूँ और इनडायरेक्टली मैं उस वक्त एज एन 2004 में, 2003 या 4 के आसपास में मैं एक इवेंट हुआ था मॉडलिंग का, मिस्टर Chhattisgarh का, उसमें पार्टिसिपेट किया था, तब मिस्टर Chhattisgarh भी बना था। तो तब से एक जुनून जागा था कि नहीं, इसी लाइन में आगे बढ़ना है, तो इसी ट्रैक पर अपना ट्राई किया और अब हूँ industry में।
सर, आपने छॉलीवूड को छोड़ के और कौन-कौन सी इंडस्ट्रीज़ में काम किया है?
जी देखिए, बेसिकली मैं अगर बोला जाए तो बॉर्न एंड बॉट अप यहाँ से हूँ, तो यहाँ जो मेरा पहला था काम वो छॉलीवूड से हुआ, जूनियर आर्टिस्ट का, बैकग्राउंड डांसर का। फिर मैं जब हैदराबाद इंस्टीट्यूट गया तो वहाँ भी मैं जब काम करना स्टार्ट किया तो जूनियर आर्टिस्ट का ही काम किया, फिर कैरेक्टर रोल्स कुछ कुछ प्ले किया। लेकिन Chhattisgarh industry में मैं हमेशा एज एन आर्टिस्ट वर्क किया हूँ। तो लेकिन तेलुगु industry जो जिसको टॉलीवुड भी कहा जाता है, और एक बॉलीवुड industry जो इसको हिंदी industry कहा जाता है, वहाँ पे मैं एज एन आर्टिस्ट काम किया हूँ। जैसे तेलुगु industry में मैंने लीडर में काम किया है, कथा एक फिल्म आई थी, कथा करके एक फिल्म आई थी उसमें काम किया है, दृश्य काव्यम में काम किया है। तो कुछ फिल्मों में वहाँ पे मैं एज एन असिस्टेंट डायरेक्टर भी रहा हूँ, असिस्टेंट सिनेमेटोग्राफर भी रहा हूँ। और हिंदी में मैं जब काम किया तो न्यूटन में काम किया है मैंने, बुलन बुलन में अभी काम किया है जिसको National अवार्ड मिला, और एक चमन बहार में मैंने काम किया है। और अभी एक रिसेंटली वेब सीरीज़ किया है जो बहुत जल्द आने वाली है।
Chhattisgarh में ऐसा कौन सा एक्टर है जिसके साथ आप आगे काम करना चाहेंगे?
Chhattisgarh में एज एन एक्टर देखिए ऑलमोस्ट मैंने यहाँ पे जितने भी हमारे सीनियर आर्टिस्ट हैं उनके साथ लगभग काम किया है, जितने भी मतलब फीमेल और मेल आर्टिस्ट हैं। और अगर आप एक्टर में बोलेंगे तो अभी तक मैंने सिर्फ मन के साथ काम नहीं किया है, जो मेरा अच्छा मित्र है उसके साथ एक बार स्क्रीन शेयर करना है। और डायरेक्टर साहब हैं हमारे सतीश जैन जी, जिसका हर एक का ड्रीम होता है यहाँ पे काम करने का, उनके साथ काम करना है।
बॉलीवुड में कौन सा एक्टर पसंद है सर आपको?
बॉलीवुड में तो अगर आप देखें तो मेरे को बॉलीवुड में तकरीबन सभी हीरोज़ पसंद हैं, लेकिन always big B Amitabh Bachchan ji पसंद है मुझे।
आप उनके साथ स्क्रीन शेयर करना चाहेंगे?
ऑफकोर्स ऑफकोर्स अगर मुझे उनके साथ स्क्रीन में सिर्फ अपीयरेंस के लिए भी मौका मिलेगा तो I will be ready to do it.
एक एक्टर की कामयाबी में क्या चीज़ मायने रखती है?
देखिए, ये बहुत ही अच्छा सवाल है और ये ऐसा सवाल है कि जिसके लिए हर एक everyone having their own definitions. मेरी लाइफ में एक कामयाबी एक ऐसा है कि मतलब देखिए, हम जो स्ट्रीम से बिलोंग कर रहे हैं ये आर्ट है, मतलब एक कला है। जब तक कि आप कला को एक प्रॉपर अभ्यास नहीं देंगे, यानी कि एक प्रैक्टिस नहीं देंगे, तो परफेक्ट नहीं होगा। और जब कोई भी चीज़ परफेक्ट चाहिए तो उसके लिए आपको चाहिए कॉन्सेंट्रेशन।
तो ये दोनों का तालमेल सही बैठेगा तो आपका आर्ट या आपकी कला बाहर उभर के आएगी, और वो जब बाहर आएगी तो कला जब बाहर आती है तो उसको छुपा नहीं सकते आप, वो एक सूरज की रोशनी की तरह है जो हमेशा खिल के बाहर आती है। तो ये है कि अगर आपको एक अच्छा आर्टिस्ट बनना है तो you should be very sincere to your work, to your profession, और ईमानदारी से अपने काम को करिए, ईमानदारी से अपने लक्ष्य को देखिए कि आप कहाँ काम करना चाह रहे हैं। और लक्ष्य मेरे ख्याल से ऐसा नहीं है कि आज आपको प्राप्त हो गया या मिल गया तो वो ख़त्म हो गया। आप एक टारगेट ख़त्म होने के बाद नेक्स्ट फिर टारगेट क्या है वो क्लियर रहना चाहिए, क्योंकि अगर आप समझ लेंगे कि सक्सेसफुल हो गया हूँ तो अटक जाएंगे। और आर्टिस्ट की life till the end day of his life वो ख़त्म नहीं होती, वो स्ट्रगल चलता है, वो कंपटीशन चलता है, वो मेहनत चलती है और वो सक्सेस के चैप्टर जुड़ते जाता है। तो आप बस आप अपना काम ईमानदारी से करिए, अपने कला को जो अपना आपका आर्ट है उसको पॉलिश करिए, ईमानदारी से करिए और ध्यान से करिए, आपके सामने में है, सब आपको मिलेगा।
जयेश जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमें अपना कीमती समय दिया।
Thank you, thank you to छॉलीट्यूब channel also.
तो ये थे हमारे साथ जयेश जी। सर, आपने हमें अपना कीमती समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you Soni ji and छॉलीट्यूब।
तो ये थे हमारे साथ जयेश जी, जिनसे जुड़ के हमने कुछ खास बातें जानी इनके बारे में। और ऐसे ही हम आपके लिए और भी वीडियोस लेकर आएंगे जिसमें हम Chhattisgarh के मशहूर कलाकारों से कुछ खास बातचीत करेंगे।
वैसे तो मैं काकरो बीच में आओ नहीं, और आथो तो बगैर बचाए जाओ नहीं।
ए हीरो, ए हीरो, ए हीरो, वाह, ते तो का फाइट करते, डिशुम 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 डिशुम।